हलो, कैसे याद लो, गुद्मारिंग मच्चों, तो इंग्लिश सब्जेक्ट, इंग्लिश विला, उस उफ एंड, तो स्टाइ, मैं आपको उस उफ एंड बताऊ, उस उफ एंड, एंड, एंड का इस ना करते हैं, एक शब्द को, एक वर्ड को उसरे वर्ड से जोटने के ना, रहा है, कुछ आपिंक लें है आपको, इखी कौशा बिक्चर ये, बॉल, और ये, बैट, तो मैं यह अभिला और, बॉल और बैट, तो आपको कैसे बोलेंगे, बॉल एंड, वैट, कावेंड बैट, ये कौशा बिक्चर है, फिश, फिश, एंड रग, एपल, अज्य को बोल and mango काविट & टॉप लिए बोल के साथ इस्हल कि बल टाती ब relationships बोल and कोबी है कि देनी a and t and बोल and बेल्ड क्या है? बोल बेल्ड फिश एड गेलड फिश है हो गै बेल क्या है? बेल्ड है चुबभा है apple and mango apple and mango kite and cup kite and cup अब spelling के दूब बताती हुएं आपको आपको सभी को spelling पढ़ना याद है ना spelling लाद होगी ball and ball है pet fish and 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 r a t dead end है उसका करने मिद जहाँ कोई भी एक word कोई उसे word से जोटने के लिए या एक sentence कोई उसे sentence से जोटने के लिए ठीक है ऐसे apple and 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 mango kite and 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 cup अगें रिवाइब आपको आपको में यूसे खा रही हूं and it is used to join any two words or sentence जैसे कि मैंने आपको बता है कोई भी दो words को जोटिक लिए या sentence के लिए हम and का यूस करते हैं इसमें कुछ examples है देखे a man a man and a dog कौन है एक आदमी है और एक कुटा है है ना a cow गाहे cow and a cat cow और cat है है ना तो end पर आपको फोकस दिया है क्योंकि ये क्या कर रहा है cow को और cat को दोनों को जोड रहा है है ना a cat and a fish केके और fish है ओके a bat and a body बैटे और एक ball है हाना a man and a boy एक आदमी है और एक लड़का है आपको समझ में आया ना भी so children इसी में page नमबर 38 पे दिया आपके पास book है तो आपको ये end का यूज करके ये sentence को fill करना है this is a girl and that is a boy इस प्रकार से छोटे छोटे sentence से इसको भी आपको complete करना है ओके now time for homework मैंने हाँ आपको कुछ five sentence दिये हैं ये सारे sentence आपको five five times write and learn करना है हाना इसे a verse and a car इस प्रकार से ये five sentence से ये आपको homework में करना है five five times ओके चल रहा है उना है अपको चल रहणए अचल रहल से आपकोistas अपको अग मैं जे आप practice tar Denis